हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल में आज का यह वीडियो क्लास एट के किसले अर्थात हिंदी पर अधारित है पाठ है इदगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह पाठ इदगा करती है अभाव गरस्त जीवन बाल मन को व्यस्की की तरह सोचने के लिए मजबूर करता है हामिद खिलोने की जगा अपनी दादी के लिए चिम्टा खरीद कर लाता है और दादी आमिना के लिए यह दृष गहरी सम्वेदना की अभिवेक्ति का कारन बनता है दादी को लगता है कि काश इस बच्चे को भीवह सब कुछ मिलता जो पड़ोस के बच्चे को मिलता है हम अपने आज पास कुछ बच्चों को देखते हैं जिन्हें सबी संसाधन प्राप्त होते हैं जैसे खिलोने रुपीय पाईसे और भी सारी सूविधा उन्हें मिलती है परन्तु जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती है उन्हें ये सब मिलना मुश्किल होता है उनके जीवन में गुड़े गुड़ियां खेल खिलोंने आदी महत्व नहीं रखते हैं वे परिश्थितियों में इस तरह ढल जाते हैं कि अपनी जरूरत की चीजों की और सोचने लगते हैं और परिश्थिति के अनुसार ही उनके अंदर ज्ञान का विकास होता है साथ हिसाथ प्रेम चंद इस कहानी से असमानता की भी बात करते हैं कि किस परकार समाज में असमानता पड़ी हुई है भरी हुई है चलिए शुरू करते हैं इदगाह रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आज इद आई है गाउं में कितनी हल चल है इदगाह जाने की तैयारियां हो रही है लड़के सबसे जादा परसन है सबकी जेबों में कुबेर का धन जो भरा हुआ है बार बार जेब से अपना खाजाना निकाल कर गिनते हैं और खु खरीद सकते हैं खिलोने मिठाईयां बिगोल गेंद और और ना जाने क्या क्या और सबसे ज़्यादा परसन है हामिद वह चार पांस साल का गरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गत वर्ष हैजे की भेंट चड़ गया और मा ना जाने क्यों पीली होती होती ए अब हामिद अपनी बुड़ी दादी आमिना की गोद में सोता है एद के दिन बच्चों को एदी मिलती है इन एदी से वे बहुत सारे चीज़ों को खरीद सकते हैं और अपने अपने जरूरत के हिसाब से कोई खिलोना कोई मिठाईया कोई कुछ खरीदता है और इसी करम में हामिद भी एक बच्चा है वह भी परसन है क्योंकि उसे भी एदी मिली है परन्तु उसके पिता जो है हैजे से मर गए थे और उनकी मा गम से जन्नत को प्यारी हो गई पर हामिद अपने बुड़ी दादी आमिना के साथ रहता है आईए अब आगे पढ़ते हैं अभागिन आ इराशा में वह डूबी जा रही थी हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है तुम तुम डरना नहीं अमा मैं सबसे पहले आऊंगा बिलकुल न डरना आमना का दिल कचोट रहा है गाउं के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामिद को कैसे अकेले मेले में जान है वह थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद ले लेगी लेकिन यहां सिवईया कौन पकाएगा धोबिन नाइन महतरानी और चूड़े हारिन सभी तो आएंगी सभी को सिवईया चाहिए साल भर का त्योहार है आमना सोचती है कि आखिर यह बच्चा जो है हामिद किस परकार स इदगा को जाएगा तीन कोज दूर है एकेले जाना संभव नहीं है परन्तु हामिद कहता है कि मैं जल्दी आ जाओंगा सबसे पहले आ जाओंगा तुम चिंता मत करना साथ ही साथ वह भी सोचती है कि मैं कैसे उसके साथ जाओंगी मुझे तो यहां पर सभी बनाना है जा रहा था उसके पैरों को तो जैसे पर लग गये हैं कभी कभी कोई लड़का कंकडी उठा कर आम पर निशाना लगाता है माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है लड़के खूब हासर हैं इदगाह आ गई उस पर इमली के घनेव रिक्षों की छाया नीचे पक्का फ की निगाह में सब बराबर हैं लाखों सिर एक साथ सिजदे में जुक जाते हैं फिर सब के सब एक साथ खड़े हो जाते हैं एक साथ घुटनों के बल बैड जाते हैं कई बार यही किरिया होती है जैसे बिजली की लाखों बत्यां एक साथ पर दिप्तों और एक साथ बुझ जाएं इदगाह जाने के करम में कुछ बच्चे शरारत करते हैं और शरारत करते करते इदगाह तक पहुंच जाते हैं जहां पेड़ों के छायों के नीचे पका फर्स मिलता है और उस पर रोज़ेदार जो नमाजी है जो नमाज पढ़ने वाले हैं उनकी पंक्ती लगी होती ह और उस पंक्ति में सब खड़े हो जाते है इस बारे में प्रेम चंद कहते हैं कि इसलाम की निगाह में सब बराबर है जो पहले आता है वो आगे आज होगा चाहे वो गरीब हो या अमीर जो पीछे आता है उसी पंक्ति को फिर आगे भरते रहता है सब एक से एक के साथ दूसरे के साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़े होते हैं एक साथ सिद्धे जाते हैं एक साथ खड़े होते हैं इसलाम की नजर में सब बराबर होते हैं इस बात की चर्चा प्रेम चंद की है आईए अब आगे देखते हैं नमाज खत्म हुई लोग आपस मे गले मिल रहे हैं, तब मिठाई और खिलोनों की दुकान पर धावा होता है, तरह तरह के खिलोने हैं, सिपाही, गुजरिया, राजा और वकील, भिष्टी, धोबिन और साधू, महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूख रखे ह महसिन को भिष्टी पसंद आया, कमर पर मशक रखे, नूर को वकील से प्रेम है, काला चोगा, नीचे सफेद अचकन, एक हाथ में कानून का पोथा लिये हुए, सब दो-दो पैसे के खिलोने हैं, हामिद के पास कुल तीन पैसे हैं, इतनी महंगे, खिलोने वह कैसे ले, कही हाथ से छुट गया तो चूर चूर हो जाएगा, पानी पड़ा, तो सारा रंग धुल जाएगा, ऐसे खिलोने लेकर वह क्या करेगा, सब अपने अपने खिलोनों की तारिफ कर रहे हैं, हामिद ललचाई आखों से खिलोनों को देख रहा है, चाहता है कि जरा देर के लिए ह ही सही, वह उन्हें हाथ में ले सकता, वह हाथ आगे बढ़ाता है, लेकिन लड़के एतने त्यागी नहीं होते, विशेश कर जब अभी नया शोक है, हामिद ललचाता रह जाता है, हामिद को एदी के रूप में तीन रूप पैसे मिले थे, उन तीन पैसों से वह क्या मातर तीन पैसे थे, सबी लड़के अपने अपने खिलोनों की तारीफ में एक दूसरे को चिड़ा रहे थे, बता रहे थे, और अपने खिलोनों की ही वाह वाही लूट रहे थे, परन्तु हामिद सिर्फ ललचाई नजरों से देखता ही रहा, अब सोचने वाली यह बात है क क्या हमारे पास जो खिलोने हैं, उन खिलोने से हम किसी और बच्चे को खिलने देते हैं, क्या हमारे बच्चे जो हैं, उन खिलोनों को अन्य बच्चों के साथ मिलकर खिल पाते हैं या नहीं, हम क्या सिखाना चाहते हैं बच्चों को, इस पर निर्भर करता है, हामिद आग लेकिन हामिद अभागे के पास सिर्फ तिन पैसे हैं क्यों नहीं कुछ लेकर खाता मौसिन उसकी लल्चाई नजरे देख कर कहता हामिद रेवडी ले खा कितनी खुश्वुदार है जैसे ही हामिद हाथ फेलाता है मौसिन रेवडी अपने मुँवे रख लेता है महमूद बच्चे उन गरीब बच्चों का मजाक उड़ाते हैं जिनके पास संसाधन नहीं है कि या फिर ये समझते हैं कि ये बच्चे इसी लाइक हैं और हम उनसे उंचे हैं क्या समाज में यही समानता है इसे सोचना होगा और हमें अपने समाज को एक अच्छे रूप में ढालना ह नहीं था वे सब आगे बढ़ जाते हैं हामिद लोहे की दुकान पर रुख जाता है कई चिम्टे रखे हुए थे उसे ख्याल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है तबे से रोटियां उतारती हैं तो हाथ जल जाता है अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो वे कि चिम्टा देखते ही कहेगी मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिम्टा लाया है हजारों दुआएं देंगी फिर पडोस की औरतों को दिखाएंगी सारे गाउं में चर्चा होने लगेगी हामिद चिम्टा लाया है कितना अच्छा लड़का है इन लोगों के खिलोनों पर कौन दुआएं देगा बड़ों की दुआएं सिधे अल्ला के दर्वार में पहुंचती हैं और तुरत सुनी जाती हैं परस्थीती ने हामित को इस परकार से सोचने को मजबूर किया अब यहां पर सोचने की बात है कि क्या हमारे बच्चे इस परकार सोचते हैं हमारे दुखों को समझते हैं हमारे अवशकताओं को समझते हैं हमने उन्हें क्या सीख दिया और वो क्या सीख रहें या सोचने की अवशकता है दुकांदार से बड़ी मुश्किल से मोल भाव करके हामित ने चिम्टा तीन पैसों में ले लिया उसे कंदों पे रखा मानो बंदूख है और शान से अकरता हुआ साथियों के पास आया महसिन ने हस्कर का यह चिम्टा क्यूं लाया पगले इससे क्या करेगा महमुद बोला चिम्टा कोई खिलोना है हामिद बोला क्यों नहीं कभी अभी कंदे पर रखा तो बंदुक हो गई हाथ में लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहूं तो मंजीरों का काम ले सकता हूँ एक चिम्टा जमाद हूँ तो तुम सब के सारे खिलोने की जान निकल जाए तुम्हारे खिलोंने मेरे चिम्टा का बाल भी बाका नहीं कर सकते मेरा बहादूर शेर है चिम्टा समी ने खंजरी ली थी परभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलो गए हामीद ने खंजरी की और उपेक्छा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुमारी खंजरी का पेट फार डाले चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया और उने तीन तीन चार चार पैसे खर्च किये पर कोई काम की चीज ना ले सके हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया सब ने अपने अपने खिलोंने दे कर चिम्टा पकड़ने का परस्ताब रखा हामिद मान गिया चिम्टा बारी-बारी से सब के हाथ में गया और उनके खिलोने बारी-बारी से हामिद के हाथ में आए कितने खुबसूरत खिलोने हैं पर उसका चिम्टा तो रुस्त में हिंद है सभी खिलोना का बादशाह हामिद ने अपनी सूजभूज और चतुराई से सब को परभाईत करते हुए चिम्टे के जो गुन बताएं उनसे बच्चे खुश हो गए और अपनी खिलोने से उन्हें बदलने का परस्ताव रखा परन्तु हामिद जो है वो चिम्टा ही चाहता था वो चिम्टा लेकर अपने घर जाएगा चलिए आगे पढ़ते हैं गाउं पहुँचकर बच्चों ने अपने अपने खिलोने से खिला पर थे तो वे मिटी के कुछी दिन में कुछी देर में तूट फूट गए अब मिया हमिद का हाल सुनिया आमिना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी गोद में उठा कर प्यार करने लगी चाहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वच्चों की यह चिम्टा कहा से लाया मैंने मौल लिया है कई पैसे में तीन पैसे दिये आमिना ने च्छाती पीट ली यह कैसा बेज समझ लड़का है ना कुछ खाया ना पीया लाया क्या चिम्टा सारे मेले में तुझा और कोई चीज ना मिली जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया हामिद ने अपराधी भाव से कहा तुम्हारी उंगलिया तबे से जल जाती थी इसलिए मैंने इसे ले लिया बुड़िया का क्रोध तुरंत सनेह में बदल गया हामिद और अन्य बच्चे की अगर तुलना की जाए तो अन्य बच्चे दुआरा खरीदे गए मट्टी के खिलों ने जो बाद में तूट गए परन्तु हामिद का चिम्टा जैसा का तैसा रहेगा और वह अपनी दादी के लिए लेकर गया दादी को उसने दिखाया दादी को लगा कि उसने बेकार का यह खर्च किया है और वह सोची कि क्यों न जो मैंने पैसे दिये थे उससे कुछ खाया क्यों नहीं कुछ खिलोंने क्यों नहीं लिया और वह अपनी चाती पीटने लगती है परन्तु बच्चे की बाद सुन करके वह अपने क्रोध पर काबू करती है और उसके बाद वह सनेह से भर जाती है बढ़िया का क्रोध तुन सनेह में बदल गया या सनेह मुक था खूब ठोस रसा स्वात से भरा हुआ बच्चे में कितना त्याग कितना सदभाव और कितना विवेक है दूसरों को खिलोंने लेते और मिठाई खाते देख कर कितना ललचाया होगा मन इतना जब तक इससे हुआ कैसे वहां भी इसे अपनी बुढ़िया दादी की याद बनी रही आमना का मन गदगद हो गया आमना की आखे भर आई दामन फहला कर हामिद को दौएं देती जाती थी और आशों की बड़ी बड़ी बुंदे गिराती जाती थी हामिद इसका रहस से क्या समझता आमना जो है अपने पोते हामिद को गले लगा कर खुब रोती है और सोचती है कि इतना त्याग इतना सदभा और इतना विवेक कैसे इसके अंदर आ गया और यह जो मन है इसका ललचाया क्यों नहीं अगर ललचाया होगा तो किस तरह से इसने इस पर काबू पाया होगा तो अब सवाल यह उठता है कि हमारे बच्चे कितने विवेकी सदभा और अत्यागी हैं क्या वे इस परकार से सोचते हैं और कितने उम्र में सोचते हैं यह सोचने वाली बात है तो इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्रीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेर करें, धन्यवाद.